नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Aarnav Fashions Ltd के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं लाख में। बात करेंगे रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखेंगे third number point total income को। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की इनकम थी पाँच सौ सतासी दशमलव पाँच आठ लाख की। मार्च 22 क्वार्टर में यह हुई एक हज़ार छः सौ इक्यानवे दशमलव सात पाँच लाख की और जून 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम रही नौ सौ आठ दशमलव पाँच तीन लाख की। तो टोटल इनकम को यदि हम देखें ईयर ऑन ईयर में, जून इक्कीस क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो हमें इनकम में 55% की वृद्धि ईयर ऑन ईयर में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें कंपनी की इनकम घटते हुए नजर आ रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। बात करते हैं एक्सपेंसेस की, सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में पाँच सौ पाँच दशमलव नौ नौ लाख के एक्सपेंसेस थे, जो कि मार्च 22 क्वार्टर में एक हज़ार पाँच सौ उनसठ दशमलव एक पाँच लाख के हुए और जून 22 क्वार्टर में आठ सौ सैंतालीस दशमलव पाँच जीरो लाख के एक्सपेंसेस रहे। तो टोटल एक्सपेंसेस को यदि हम देखें ईयर ऑन ईयर में, जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो हमें अड़सठ प्रतिशत की वृद्धि एक्सपेंसेस में ईयर ऑन ईयर में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की, तो देखते हैं seventh number point profit from ordinary activities before tax को। जून इक्कीस क्वार्टर में इक्यासी दशमलव पाँच नौ लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। मार्च बाईस क्वार्टर में एक सौ बत्तीस दशमलव छह जीरो लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और जून बाईस क्वार्टर में इकसठ दशमलव जीरो तीन लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की यदि हम बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में, जून इक्कीस क्वार्टर से जून बाईस क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट में कमी होते हुए दिखाई दे रही है ईयर ऑन ईयर में। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, मार्च बाईस क्वार्टर से जून बाईस क्वार्टर में, तो यहाँ भी प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करते हैं नाइन्थ नंबर पॉइंट की, net profit for the period की, कंपनी के नेट प्रॉफिट की। जून इक्कीस क्वार्टर में साठ दशमलव नौ जीरो लाख के नेट प्रॉफिट थे। मार्च बाईस क्वार्टर में नवासी दशमलव एक दो लाख के नेट प्रॉफिट हुए और जून बाईस क्वार्टर में पैंतालीस दशमलव चार आठ लाख के नेट प्रॉफिट रहे। तो नेट प्रॉफिट को यदि हम देखते हैं ईयर ऑन ईयर में, जून इक्कीस क्वार्टर से जून बाईस क्वार्टर में, तो हमें कंपनी के प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, मार्च बाईस क्वार्टर से जून बाईस क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी कंपनी के प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात की जाए तो चाहे कंपनी के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हों या आफ्टर टैक्स हों, दोनों ही हमें कमजोर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कंपनी के quarter on quarter on quarter, year on year दोनों में ही प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। धन्यवाद।